दोस्तों आज हम soul land episode 229 की ट्रेलर को डिटेल में एक्सप्लेन करने वाले हैं, तो एपिसोड बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अब जैसे ही ट्रेलर शुरू होता है तो हमें हुलिना और सुई की कंबाइंड टेक्निक को दिखाया जाता है, जो कि अपनी डेथ रेड कलर फॉग के साथ टियांडो आर्मी की ओर आगे बढ़ती जा रही थी, जिसे देखकर टियांडो आर्मी पूरी तरह से डर रही होती है। यह देखकर एक आर्मी जनरल अपनी सोल्जर के एक ट्रूप्स को परमिशन बनाने के लिए कहता है। अपनी जनरल का इतना ऑर्डर मिलते ही उस ट्रूप्स के सारे सोल्जर्स इससे बचने के लिए एक पावरफुल फॉर्मेशन बनाते हैं। इस डिफेंस फॉर्मेशन को देखकर हुलिना और सुई कहते हैं, यह तुम सबका डिफेंस फॉर्मेशन तो बहुत ही अच्छा है, पर क्या यह मुझे रोक पाएगी? ऐसा कहकर हुलिना और सुई इन सब सोल्जर पर बहुत तेजी से हमला करने लगते हैं, जिसे टियांडो आर्मी बहुत ज्यादा घायल होने लगते हैं। इस रेड फॉग के अंदर हमें टैंक्शन को भी दिखाया जाता है, जो कि टियांडो आर्मी को मरता देखकर गुस्सा हो जाता है और फिर अपनी पर्पल डेमन लाइट को सी गॉड लाइट से मिक्स करके हुलिना और सुई के ऊपर शूट कर देता है। टैंक्शन के इस अटैक से हलीना और सुई को मेंटल शॉक और वो शायद अपनी फाइटिंग कैपेसिटी को देता है, यानी कि उनके फ्यूजन स्किल पूरी तरह से टूट जाता है। अब यह देखकर बिबडोंग बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं। अब ट्रेलर के अगले सीन में टियांडो आर्मी किसी पॉइजन के धुएं के कारण मरने लगते हैं। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि इस पॉइजन्स को मधुमक्खी के सेक्ट लीडर ने छोड़ दिया होता है। इसके बाद हमें यांग वूदी को दिखाया जाता है और वो मधुमक्खी की सेक्ट की लीडर के सामने खड़ा होता है और वो गुस्से से मधुमक्खी की सेक्ट लीडर को कहता है, कौन है जिसने मार्शल सोल एम्पायर के आर्मी के सामने खुद को सरेंडर किया है? मेरे सेक्ट को धोखा देने वाली बेशर्म इंसान को बाहर बुलाओ, मैं उसे आज ही मारकर खत्म कर दूंगा और उस धोखेबाज के कारण मेरे परिवार को सर झुकना पड़ रहा है। यांग वूदी को ऐसा रिएक्ट और इतना ज्यादा गुस्सा होते हुए देखकर टैंक्शन समझ जाता है कि मधुमक्खी के लीडर ने यांग वूदी के वीक पॉइंट को ही टारगेट किया है। यांग वूदी को धोखेबाज करने वाले बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसी वजह से वो मधुमक्खी लीडर इसे ही टारगेट किया है। यह सब समझकर टैंक्शन यांग वूदी को शांत रहने के लिए कहता है और उन्हें बताता है, मधुमक्खी लीडर आपको भड़का रही है, वो आपको टारगेट करके हमारे आर्मी को कमजोर करना चाहती है। अब यह बात सुनकर भी यांग वूदी का गुस्सा शांत नहीं होता है और वह टेंशन से कहते हैं, ग्रैंड चिप मुझे मत रोकिए, यह बात मेरी क्लैन के सम्मान से जुड़ा है, इसलिए मैं उस धोखेबाज को खत्म करना चाहता हूँ। इसके बाद टैंक्शन यांग वूदी के वेपन को पकड़ लेता है और उसे समझाने की कोशिश करने लगता है। यह देखकर मधुमक्खी की लीडर हंसने लगते हैं। अब लास्ट सीन में हमें टैंक्शन को जेलिंग पास के अंदर दिखाया जाता है और वो इनविजिबल होकर सी गॉड ट्राइडेंट को लेने के लिए आया हुआ है और इसी के साथ हमारा ट्रेलर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।